अगली खबर में बात करते हैं रीवा की, जहां नवरात्रि के मौके पर रीवा के मॉडल साइंस कालेज में पुलिस विभाग द्वारा चलाए जा रहे नारी सशक्तिकरण पर चेतना अभियान के तहत नशा मुक्ति एवं साइबर क्राइम सहित मानव दुर्व्यवहार जैसे मुद्दों को लेकर सेमिनार का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में एडिशनल एस पी अनिल सोनकर मौजूद रहे। पुलिस मुख्यालय भोपाल के निर्देश पर छब्बीस सितंबर से लेकर चार अक्टूबर तक मानव दुर्व्यवहार को लेकर चेतना अभियान के तहत कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा था। इसी को लेकर कार्यक्रम के समापन अवसर पर मॉडल साइंस कालेज में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस आयोजन में कॉलेज के छात्र, प्रोफेसर सहित पुलिस विभाग के लोग मौजूद रहे। इस कार्यक्रम में मानव दुर्व्यवहार को लेकर चर्चा की गई और इसे समाज से पूरी तरह से मिटाने की शपथ ली गई। साथ ही लोगों को नशा मुक्ति के लिए भी जागरूक किया गया, क्योंकि नशे के चलते युवा पीढ़ी इसकी चपेट में आकर अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं। इस कार्यक्रम के दौरान महिला सुरक्षा को लेकर भी जानकारियां दी गई हैं।
बर्तन में खाने को परोसती हूँ, बनाती हूँ, खिलाती हूँ। मैं झाड़ू पोछे का काम करती हूँ और उस दिन मुझे नशा मुक्ति के संबंध में हमारे द्विवेदी जी और हमारे पूर्व जो वक्ता हैं उनने बताया होगा आपको। नशे के संबंध में मैं नशे के संबंध में मैं आपको केवल एक दो उदाहरण देना चाहता हूँ। इसके लिए एक अभियान चलाया है और मानव दुर्व्यापार को लेकर के छब्बीस नवंबर सॉरी छब्बीस सितंबर मेरे ख्याल से बैठकी थी, पहला दिन था नवरात्र का, इससे अभियान का शुभारंभ किया, क्योंकि इसमें मानव दुर्व्यापार में सर्वाधिक जो विक्टिमाइज हैं, जो पीड़ित हैं, वो महिला होती हैं या बच्चियां होती हैं। नवरात्र नारी शक्ति का प्रतीक का प्रतीक है और वो पहला दिन छब्बीस तारीख को चेतना के नाम से इस अभियान को का शुभारंभ किया गया। निरंतर हम कॉलेज स्कूलों में, अन्य संस्थाओं को में, एन जी ओ के साथ में, कुछ और अन्य जो हमारे साथ जुड़े हुए साथी हैं उनके साथ जाकर प्रचार प्रसार करने का काम किया है। आज नवमी है और दशहरा को लेकर के बहुत बड़ी तैयारियां चल रही हैं। स्थान, ये जगह इसलिए चुनी गई कि यहाँ जो लोग हमारे सामने बैठे हैं उसमें बहुत बड़ी ऊर्जा है।
ये विषय अपराधियों को पकड़ना और उसे सजा दिलाना तक सीमित नहीं है, क्योंकि महिला सुरक्षा के डी एस पी भी हैं, साथ में वो भी काम देखते हैं। महिला थाना प्रभारी और महिला सुरक्षा सेल की प्रभारी निशा, आराधना और प्यारे छात्र छात्राओं, आज का विषय जो है नशा और मानव दुर्व्यवहार को लेकर के है।
साइंस कॉलेज में बच्चों के साथ किया गया संवाद क्या है सर, इसका?
मानव दुर्व्यवहार जो समाज में एक अभिशाप की तरीके है और एक संगठित अपराध है। समाज में इसकी जड़ें जो है बहुत दूर तक फैलती जा रही है। इसको ध्यान में रखकर हमारे पुलिस मुख्यालय की महिला सुरक्षा सेल के द्वारा एक अभियान चेतना के रूप में चलाया गया था, जो छब्बीस नवंबर छब्बीस सितंबर से लेकर आज चार अक्टूबर तक ये था। आज इसका समापन दिन दिवस था। इसमें हमने मॉडल साइंस कॉलेज में प्रिंसिपल साहब के सहयोग से यहाँ एक कार्यशाला जो है आयोजित की थी, जिसमें हम लोगों ने नशा मुक्ति और मानव दुर्व्यवहार को लेकर जो है एन जी ओज़ के श्री द्विवेदी जी और पुलिस विभाग और शिक्षा विभाग से जुड़े लोगों ने इसमें अपना व्याख्यान दिया और इससे बचने के लिए और समाज में से उखाड़ करके फेंकने के लिए मानव दुर्व्यवहार से लोग जो जुड़े हुए हैं इस अपराध को बाहर करने के लिए एक अभियान के अंतिम दौर पर अंतिम दिन आज जो है सब लोगों ने बैठ करके एक गोष्ठी की है और संकल्प लिया है और शपथ भी ली है कि हम स्वयं इसको न करेंगे और न ही समाज में होने देंगे। धन्यवाद।